पहले ही बता दूं कि ये गाड़ी तो मेरी है नहीं यार, ये तो बस मैं डिलीवरी करने जा रहा हूँ और मेरा तो कोई शोरूम भी नहीं है। तो ये गाड़ी यार मुझे दी है यार सिमियोन ने डिलीवर करने के लिए, क्योंकि मुझे ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। तो मैंने उससे रिक्वेस्ट किया था कि इस गाड़ी को मैं डिलीवर करने जाऊँगा। तो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी गाड़ी है लिटरली में, ये मुझे मिलिट्री में डिलीवर करनी है मिलिट्री कर्नल को। तो फटाफट यार मिलिट्री कर्नल के पास चलता हूँ, लेकिन यार इसका जो है स्पीड टेस्ट तो बनता है ना यार, मिलिट्री बेस के अंदर ही मैं इसका थोड़ा सा ड्राइविंग टेस्ट कर ही लेता हूँ यार, काफ़ी ज़्यादा औसम चलती है ये गाड़ी। चलो यार अब वक्त आ गया है यार इसको मिलिट्री कर्नल को सौंपने का, क्योंकि अगर इसमें स्क्रैच स्क्रैच पड़ गए तो यार अब ये पूरा का पूरा गाड़ी का खर्चा अपने ऊपर आ जाएगा और मिलिट्री कर्नल भी अपनी छाती पे चढ़ जाएगा अपने को पीटने के लिए। ये रहा यार मिलिट्री कर्नल। सर मैंने आपको ये देखो आपकी गाड़ी देने के लिए आया हूँ, मुझे सिमियोन ने भेजा। और अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, तुम यहाँ से जा सकते हो। अच्छा तो यार मैं बस जाता हूँ, क्योंकि यार मेरा काम तो बस ये गाड़ी डिलीवर करना था यहाँ पर, लेकिन इसका गेट खुला है तो यार इसका गेट ही लगा देता हूँ मैं यार। वैसे यहाँ पर ये साइंटिस्ट क्यों आया है इसका कुछ समझ में नहीं आया मुझे, क्योंकि यार मिलिट्री बेस में साइंटिस्ट क्यों ही आएगा, कुछ तो कारण होगा ना, तभी तो साइंटिस्ट यहाँ पर आया होगा, वरना तो क्यों ही यहाँ पर साइंटिस्ट आता है। इनकी बात सुन लेता हूँ। अरे यार साइंटिस्ट साहब, आपने बताया कि लॉस सैंटोस के अंदर बर्फबारी होने वाली है, लिटरली में 99% चांस है। हमें यार अभी सीक्रेट बेस बनाना पड़ेगा जब हम इस क्रिटिकल सिचुएशन में सरवाइव कर पाएंगे, वरना तो हम मारे जाएंगे। ये बात काफ़ी ज़्यादा जो है सीक्रेट रखी जाएगी, क्योंकि अगर सबको पता चल गया तो फिर शहर में भगदड़ मच जाएगी और ये भगदड़ हम मचाना नहीं चाहते। यार ये बात मैंने क्या सुन ली, ये बात काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट है यार, ये अभी तक किसी को पता नहीं चली है, बस सिर्फ और सिर्फ मुझे पता चली है और ये मिलिट्री वालों को पता है और उस डॉक्टर यानी कि साइंटिस्ट को पता है यार। लिटरली में अभी लॉस सैंटोस के अंदर बर्फबारी होने वाली है और बर्फबारी भी कोई छोटी मोटी नहीं, बल्कि पूरा का पूरा शहर बर्फ के अंदर समा जाने वाला है। और इस सिचुएशन से यार कैसे निपटेंगे इसका भी कोई अंदाज़ा नहीं है यार, क्योंकि पानी से मैं एक बार निपट चुका हूँ, मतलब सुनामी से, बवंडर से भी मैं निपट चुका हूँ, लेकिन यार ये बर्फबारी का एक्सपीरियंस अपने को बिल्कुल भी नहीं है, तो इसके लिए भी अपने को कुछ ना कुछ तो प्लान करना पड़ेगा यार। लेकिन सबसे पहले तो मुझे यार यहाँ मिलिट्री बेस से निकलना है, क्योंकि अगर मिलिट्री बेस वालों को पता चल गया कि ये बात मुझे पता चल चुकी है तो यार ये मुझे भी।
जो है निपटा सकते हैं, क्योंकि ये बात काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट है। अगर किसी बाहर वाले को पता चल गई तो भगदड़ मच सकती है, ऐसा इन लोगों को लगता है। और वैसे भी मैं ये बात किसी और को भी नहीं बताऊंगा, क्योंकि फिर जो है उनको पता है कि मिलिट्री बेस में सिर्फ एक ही बंदा आया था जब ये बात चल रही थी, वो बंदा आया था यार फ्रैंकलिन, तो ये इनका शक सिर्फ और सिर्फ मुझ पर ही जाएगा। तो यार फटाफट यहाँ से निकलता हूँ और ये बात मैं किसी को दोस्तों मुझे अपने घर को बचाने के लिए कुछ ना कुछ तो ऐसा प्लान बनाना पड़ेगा जिससे मेरा जो घर है वो बर्फ़ के अंदर ना धंसे। वो तो यार अभी प्लान क्या बनाना है वो तो अभी मुझे जो है अपने घर पर ही चलकर पता करना पड़ेगा, क्योंकि यार वहाँ पर देखूँगा कितनी जगह जो है खाली है, कहाँ पर छत डालनी है, कहाँ पर पिलर लगाने हैं, सब कुछ अपने को देखना पड़ेगा। उसी हिसाब से जो है अपने को डिसीजन लेना पड़ता है दोस्तों यार। और हाँ यार, जो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। ये देखो भाई साहब, यहाँ पर पूरा का पूरा खाली एरिया है, लिटरली में ये पूरा का पूरा बर्फ़ में धंस जाने वाला है अगर बर्फ़बारी हुई तो। जैसा कि उस साइंटिस्ट और जो है मिलिट्री के कर्नल ने बोला था कि निन्यानवे परसेंट चांस है कि बर्फ़बारी हो, लेकिन एक परसेंट चांस है कि बर्फ़बारी ना हो, यानी कि निन्यानवे परसेंट है तो ज़्यादा चांस तो यार अभी हो यही है कि अपने यहाँ पर बर्फ़बारी होगी फुल टू। और इस बार बर्फ़बारी ऐसी वैसी नहीं, लिटरली में इंसान जम जाने वाले हैं, सांस भी नहीं ले पाएंगे, इतनी तगड़ी बर्फ़बारी होने वाली है दोस्तों। तो यार मुझे तो अपने घर को सेव करना होगा। तो यार मैं देख के आता हूँ यार किसी कंस्ट्रक्शन पर जाकर, वहाँ पर यार अपने को दीवार और छत मिल जाए तो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि मैं यार रेडीमेड लेकर आऊँगा, क्योंकि यार मैं किसी मजदूर को तो ठेके देने वाला नहीं हूँ। मैं यार खुद ही अपना कंस्ट्रक्शन करने वाला हूँ, छत लगाऊंगा, पिलर लगाऊंगा, जो भी है सब कुछ मैं अकेला करूँगा, क्योंकि यार बाहर के बंदे को करवाया तो काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा यार। यहाँ पर मैंने सुना है कि दीवार और छत मिलती है, तो ये रही यार इसके पास दीवार और छत। तो पूछ लेते हैं भाई क्या सिस्टम है इसका। तो सर आपके पास दीवार या छत मिलती है क्या? अरे भैया क्या ये मजाक कर रहे हो, दीवार और छत दिखाई नहीं दे रही क्या? आपके सामने ही है, सबसे उचित दामों में यहीं पर ही मिलेगी दीवार और छत। और देखो यहाँ पर मैंने देखो कितना प्यारा पैटर्न बनाया है सड़क पर यार, बोले तो यार इसका जो पैटर्न है काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, लेकिन ये दीवार भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, जो कि ऐसा लगता है जैसे टूटी हुई दीवार हो, लेकिन इसने मुझे बता रखा है कि ये दीवार टूटी हुई नहीं है। और यहाँ पर ईंट की दीवार भी है जो कि काफ़ी ज़्यादा पतली है, ऐसा लगता है कि एक घूसा मारूंगा तो टूट जाएगी यहीं पर ही। ये ब्लू कलर की दीवार है और यार मुझे ये वाली दीवार काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। लिटरली में मैं इस दीवार का ही पूछता हूँ यार कितने का क्या प्राइस है, सब कुछ पता करता हूँ। अरे साहब इस दीवार का प्राइस क्या है? अरे भाई ये ये प्राइस तो सबसे महंगी है, आप इसे खरीद सकते हो, ए वन क्वालिटी है साहब इसकी। अच्छा ए वन है तो यार मैं तो यहीं पर ही इसे ही ले जाऊंगा। तो यार मैंने पूरा का पूरा जो है ट्रक लोड करवा लिया, एक पर में मैं दो ही ले जा सकता हूँ क्योंकि ये ट्रक झेल नहीं पाएगा इनका वज़न, क्योंकि इन दीवारों में काफ़ी ज़्यादा वज़न है यार। और इनकी रूफ भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत बनेगी। और पिलर का अभी मैंने कुछ सोचा नहीं है, मैं इनको पिलर की तरह भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। वो यार अभी अपन अपने घर पर चलकर ही देखेंगे किस तरह से मुझे इसे इनका इस्तेमाल करना है। वैसे तो यहाँ पर घर अपना पास ही में है तो अपने को ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है दूर, क्योंकि अपना घर यहीं पास में ही है। बस यहाँ से राइट लेना है, फटाफट राइट ले लेता हूँ तो और चलते हैं अपने घर की तरफ। नहीं यार मुझे लगता है मैंने रॉन्ग टर्न ले लिया है, बल्कि मुझे तो लेफ़्ट जाना था यार। इस बर्फ़बारी के चक्कर में मैं तो अपने घर का रास्ता भी भूल रहा हूँ यार, दिमाग ख़राब हो रहा है दोस्तों। आजकल पता नहीं क्या हो रहा है मेरे साथ कि मैं सब कुछ भूलते जा रहा हूँ, यहाँ तक कि अपना घर भी। कुछ दिन तो बाद तो ऐसा लगेगा कि यार मेरा नाम भी फ्रैंकलिन नहीं है, ये भी मैं भूल जाऊँगा, ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि यार अपनी याददाश्त अब धीरे धीरे कमज़ोर हो रही है, जैसे जैसे मैं जो है बूढ़ा हो रहा हूँ और मेरी उम्र बीतती जा रही है। तो यार हो सकता है कि एक दिन ऐसा भी आ जाए कि मैं सब कुछ भूल जाऊँ, लेकिन यार अभी तो अपने को सिर्फ और सिर्फ जो है घर को ठीक करने में देना है। यहाँ पर मैंने सारे के सारे जो है दीवार में ले आया हूँ। अभी छत पर देख कर चलते हैं क्या ये अपने घर पे लग भी पाएगी ये दीवार। वैसे मुझे लगता है ये दीवार सही नहीं है अपने घर के लिए, मैं यार दीवार को चेंज कर लूँगा यार, कोई नहीं, क्योंकि यार ये मेरे घर पर सूट करेगी नहीं और काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है दोस्तों, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा है, लगभग इसमें मेरे 500 करोड़ रुपये इन्वेस्ट हुए हैं। और फिर मैंने यार ये ईंट वाली दीवार खरीद के लगवा दी, क्योंकि ये मुझे सिर्फ और सिर्फ 100 करोड़ की पड़ी थी, काफ़ी ज़्यादा सस्ती है। फ़िलहाल तो मैंने सब कुछ जो है मैनेज कर लिया है और इनको लगा भी दिया है ठीक तरीके से। तो यहाँ से मैंने खुला रखा है क्योंकि एक परसेंट चांस तो है कि बर्फ़बारी नहीं होंगे, तो वो एक परसेंट भी क्यों जाने दे। अगर बर्फ़बारी नहीं हुई तो मैं यहाँ पर आ जाऊँगा, वो अगर बर्फ़बारी होती भी है तो मैं यहाँ पर नीचे की साइड चला जाऊँगा। दिखाता हूँ एक मिनट, नीचे की साइड क्या माहौल है आपको सब कुछ दिखाता हूँ, क्योंकि नीचे की साइड देखो बिल्कुल भी जो है बर्फ़बारी हो ही नहीं सकती। अंदर तो हो ही नहीं सकती लिटरली में। और यहाँ पर मैंने थोड़े से होल छोड़े हैं ताकि जो है कि अंदर हवा ववा आ सके थोड़ी बहुत, क्योंकि यार इंसान को हवा की भी ज़रूरत पड़ती ही है और मैं भी एक इंसान हूँ तो मैं कोई आत्मा तो हूँ नहीं कि मुझे यार हवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ़िलहाल तो यार मैं अंदर जाता हूँ और सो जाता हूँ, क्योंकि यार अभी मैं काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ। ये सब करने के बाद यार मैंने इतनी सारी मेहनत की है। ऑल राइट गाइज़ यार अभी हो चुके हैं सुबह, अभी चलते हैं और देख कर आते हैं बाहर का माहौल कैसा है। लिटरली में क्या बर्फ़बारी हो भी रही है या सिर्फ वो एक आशंका थी कि बर्फ़बारी हो, क्या एक परसेंट चांस था क्या? अभी चेक करके आते हैं भाई साहब। वैसे यार अंदर भी बर्फ़बारी हो रही है हल्की फुल्की, देख पा रहे हो आप लोग, थोड़े बहुत जो है बर्फ़ के टुकड़े आ रहे हैं यार, मतलब बर्फ़बारी होगी। और अभी माहौल देख कर आता हूँ यार कैसा है। अभी तक तो माहौल ठीक नज़र आ रहा है, ज़्यादा कुछ तो है नहीं। अगर इतनी बर्फ़बारी हुई तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बल्कि बेमतलब का खर्चा हो जाएगा अगर यही हाल रहा तो। नहीं यार मुझे लगता है काफ़ी तगड़ी बर्फ़बारी होने वाली है लिटरली में। यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, देख पा रहे होगे जैसे कि आप लोग कितनी ज़्यादा ठंडी हवा है यार। मुझे तो जो है हाथ के बाल भी खड़े हो गए, इतनी ज़्यादा हवा चल रही है यार। मैं बाहर रहा तो मर जाऊंगा, जल्दी से अंदर जाता हूँ यार। यहाँ पर आ रहा है थोड़ा बहुत मज़ा, क्योंकि यहाँ पर पड़ रही है यार गर्मी। वैसे यहाँ पर भी थोड़ी बहुत हवा आ रही है लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं है। तो अभी यार देखो कितना अच्छा माहौल है यार। मैं बच चुका हूँ इस ठंड की महामारी से, क्योंकि यार मैंने करवा लिया था सही वक्त पर अपने घर पर छत और दीवारें। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।